Latest news update के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकॉन को दबाना ना भूलें। 12 साल बीत चुके थे, घर वालों ने उम्मीद खो चुकी थी कि अब उनका बेटा घर वापस आएगा, लेकिन लंबे समय से इंतजार कर रहे परिवार के लिए 6 जून का दिन बहुत खास था। घर से लापता बेटा पुलिस की वजह से अपने परिवार से मिल पाया। हुआ यूं कि पुलिस को 3 जुलाई को मोतीनाला से चिल्फी घाटी के बीच National Highway-30 में एक संदिग्ध युवक के होने की जानकारी मिली थी। यह शख्स लोगों से हथियारों को लेकर बात कर रहा था। सड़क चलते जो भी मिलता उससे हथियारों की बातें शुरू कर देता। यह शख्स जहां मौजूद था वह नक्सल प्रभावित है, छत्तीसगढ़ सीमा से लगा है। नक्सल प्रभावित एरिया होने की वजह से उसे नक्सली समझकर पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया और थाना ले गई। पुलिस ने अपनी पूछताछ शुरू की। पूछताछ में उस शख्स ने टूटी फूटी भाषा में जवाब दिया। उसने अपना नाम संतोष बताया। इसके अलावा पुलिस इतना ही समझ पाई कि वह केरल का रहने वाला है। वह जो भी कह रहा था वह पुलिस की समझ से बाहर था। संतोष ने टूटी फूटी हिंदी में बताया कि वह आर्मी में सिग्नल कोर में रहा है। साल 2007 में फौज की नौकरी छोड़कर भटक रहा था। इतना सुनते ही पुलिस ने उसकी भाषा को समझने के लिए चर्च से मलयालम भाषा की जानकार सिस्टर मर्सी को बुलाकर बात कराई, जिसमें उसने अपने घर का पता थाना कर्तिकेयपल्ली जिला आलपी केरल का बताया। पूछताछ के बाद पुलिस को पता चला कि नक्सली समझकर जिसे वह उठाकर ले आई, असल में वह संतोष कुमार सेना की सिग्नल कोर का पूर्व फौजी निकला, जो 12 साल से दर दर भटक रहा था। पुलिस ने संतोष कुमार के घर वालों को इसकी जानकारी दी। संतोष सिक्किम में जनरल ड्यूटी पर था, तभी उसकी बाईं आंख खराब हो गई थी, जिसके बाद उसने नौकरी छोड़ दी थी और वह लापता हो गया था। उसकी काफी तलाश की लेकिन उसका पता नहीं चल पाया। इसकी रिपोर्ट भी केरल में थाने में दर्ज कराई थी। आज 12 साल बाद फौजी अपने घर पर है।